Hey everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो होने वाला है वो haldi decoration video है। आप इसको हल्दी या मेहंदी दोनों ही decoration में यूज़ कर सकते हैं इस तरीके की चीज़ों को। और फ्रेंड्स, जो ये वीडियो होने वाला है बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है आप लोगों के लिए, क्योंकि ये बहुत ही ईजी वे में और बहुत ही जल्दी झटपट होने वाली decoration है। तो I hope कि आप सबको अच्छी लगेगी ये वीडियो। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं पीछे का ये विंडो और ये भी स्विच बोर्ड्स वगैरह है, इनको कवर करने के लिए एक कर्टन का यूज़ कर रही हूँ। मैंने दो कर्टन्स लिए हैं, हल्की सी पतली सी एक रस्सी बांधी है, चाहे तो तार भी बांध सकते हैं, और मैंने इस तरीके से उसमें दो कर्टन्स लगा लिए हैं। ऑफ वाइट कलर में मैंने लिया ताकि इस पर जो येलो कलर है और ग्रीन कलर का जो भी मैं अभी डेकोरेटिव प्रोडक्ट्स लगाऊंगी तो वो सारे के सारे उभर कर नज़र आए, इसलिए मैंने इसको लाइट बेस में रखा है। तो इस तरीके से मैंने दोनों कर्टन्स को बीच में जॉइन करने के लिए सेफ्टी पिन्स का यूज़ किया है, और ये सेफ्टी पिन्स मैंने पीछे की तरफ से यूज़ किए हैं ताकि आगे से ये दिखे नहीं। वैसे तो आगे से भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उसके बाद जब इसके ऊपर सब कुछ लगेगा तो वैसे भी नहीं दिखेंगी सेफ्टी पिन्स। तो इस तरीके से मैंने ये लगा लिया है। तो टाइम की शॉर्टेज की वजह से मैंने बहुत ही जल्दी और रेडीमेड प्रोडक्ट्स के साथ ये decoration कंप्लीट किया है। तो ये छोटे-छोटे से मैंने धागे कट कर लिए हैं और इस तरीके से गेंदे के फूल वाली जो मालाएं होती हैं, ये भी आर्टिफिशियल फ्लावर्स हैं, इन्हें मैं इस थ्रेड के हेल्प से ऊपर कर्टन्स के साथ लगा दूंगी। और ये फ्लावर्स जो मैंने लिए हैं ये दो कलर्स में लिए हैं, ये थोड़ा लाइट शेड है और एक डार्क शेड्स है। इनको ऑल्टरनेट वे में मैं लगाती चली जाऊंगी पूरे कर्टन्स पर। तो इस तरह से मैंने ऑल्टरनेट वे में इनको लगा लिया है। और इसके बाद मैं इस तरीके की ये वॉल हैंगिंग्स लेकर आई थी और ग्रीन कलर में लिए हैं मैंने, ताकि ये हल्दी और मेहंदी दोनों का लुक को एक ही साथ मैं क्रिएट कर सकूं, इसलिए मैंने इसको ग्रीन कलर में चूज़ किया है। और इसे भी मैं जितने भी गैप्स हैं उनमें अल्टरनेटिव वे में लगाती चली जाऊंगी। तो बहुत ही इजी और बहुत ही जल्दी होने वाला decoration है ये। आप चाहें तो आप भी इस मेरी वीडियो से थोड़ा हेल्प ले सकते हैं, और अगर मेरी वीडियो में कुछ कमी रह गई हो तो आप वो भी मुझे बता सकते हैं, ताकि आगे अगली वीडियो में मैं इसका ध्यान रखूं और जब भी मैं अभी आगे कोई वीडियो डालूं तो उस चीज़ को मैं कंप्लीट कर सकूं।
इसके बाद मैं इस तरीके के ये फ्लावर्स जो हैं, ये चाइनीज़ फ्लावर्स हैं, बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहे हैं। इन्हें मैं किसी और पर्पज़ से लेकर आई थी, बट इसको भी मैंने कहीं ना कहीं इस टाइम पर यूज़ कर लिया है, क्योंकि decoration में मुझे थोड़ी सी कमी लग रही थी कि यहाँ पर कुछ और चीज़ें हो सकती थी, बट टाइम की शॉर्टेज की वजह से मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर पाई, इसलिए मैंने इन फ्लावर्स को यूज़ किया है। इसकी वजह से क्या हुआ है ना कि जो गैप्स थे वो फुलफ़िल हो गए हैं। इसके बाद मैंने यूज़ किया ये सोफ़ा, और सोफ़े को मैंने बैठने के पर्पज़ से यूज़ किया था, बट ये जब मैंने लगाया उसके बाद में मुझे कहीं से कुछ सेटिस्फेक्शन जैसी फ़ील नहीं हो पा रही थी, क्योंकि ना ही ये उतना अच्छा लग रहा था और थोड़ा ये भी था कि अगर मैं एक सोफ़ा लगाती हूँ तो फ़ोटोग्राफ्स पे लेने में मतलब जो ग्रुप फ़ोटोग्राफ्स होती है वो लेने में बहुत दिक्कत आने वाली थी। तो इस वजह से मैंने इस सोफ़े को कर दिया रिप्लेस। काफ़ी कोशिश की कि इसके साथ कुशन्स वगैरह लगा के देखती हूँ शायद अच्छा लगेगा, बट ये नहीं अच्छा लगा तो मुझे इसको रिप्लेस करना पड़ा और इसकी जगह मैंने बिछाया कारपेट, जिसको मैं शूट नहीं कर पाई हूँ क्योंकि मैं भी जल्दी जल्दी में थी, तो कई चीज़ें मेरे से भी स्किप हो गई है। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ शेयर ज़रूर करें। पर्दों की सेटिंग के लिए मैंने थोड़े से डबल साइडेड टेप का भी यूज़ किया है, क्योंकि जब सेंटर में मैंने सेफ्टी पिंस लगाई थी तो ये था कि आधे हिस्से में सोफ़ा आ जाएगा, बट सोफ़ा मुझे चेंज करना पड़ा तो नीचे की जो कर्टन्स था वो सारे के सारे मुझे थोड़े मतलब इधर उधर नज़र आ रहे थे, तो उसको मैंने थोड़ा डबल साइडेड टेप की हेल्प से फिक्स किया है और उसके बाद मैंने उसको उस कर्टन्स को कारपेट्स के नीचे डाल दिया है ताकि वो दब गए हैं, हवा से उड़ेंगे नहीं और एक फ़िक्स रहेंगे अपनी जगह पर। थोड़ा सा ये शूट नहीं हो पाया कि कारपेट्स लगाए हैं मैंने। कारपेट लगाने के बाद मैंने उसके ऊपर एक चौकी भी लग, लगाई है ताकि जो भी ग्रूम हैं, ब्राइड्स हैं, वो आप वहाँ पर सिटिंग कर सकते हैं। और साथ में मैंने लगाए हैं कुछ कलरफुल कुशन्स ताकि जो वाइब्स हैं वो कलरफुल सी आए। शूट करते करते बीच में मुझे याद आया कि ये कैमरा जो है वो फ्रंट की तरफ है, नीचे की तरफ नहीं है, तो इसलिए ये नीचे शूट नहीं हो रहा होगा। जब याद आया तो मैंने शूट करने के लिए नीचे कैमरा कर लिया है। और थोड़ी सी गलती हो जाती है क्योंकि शादी का घर था और ज़्यादा टाइम नहीं मिल पा रहा था। इसके बाद जो ये कर्टन का नीचे वाला पोर्शन था, जिसे मैं पहले डेकोरेट नहीं करने वाली थी क्योंकि मैं सोफ़ा यूज़ करने वाली थी, बट सोफ़ा नहीं यूज़ कर रही हूँ तो यहाँ पर ये थोड़ा खाली खाली सा लग रहा था, इस वजह से मैंने ये वॉल हैंगिंग को थोड़ा और यूज़ किया है ताकि जो नीचे का पोर्शन है वो भी थोड़ा डेकोरेटिव सा लगे। तो फ्रेंड्स, जब decoration मेरी कंप्लीट होती है तो बिना लाइट्स के कंप्लीट नहीं होती है। मैंने इसमें यूज़ की फेरी लाइट्स, बट जब ऑन किया तो फेरी लाइट्स ख़राब हो चुकी थी। बट कोई बात नहीं, मेरे पास एलईडी लाइट्स थी तो मैंने दोनों साइड्स पे ये छोटी वाली एलईडी लाइट्स लगाई हैं, जो कि कलरफुल लाइट्स हैं, ब्लिंक हो के चेंज करती है ये कलर्स को। मैंने ये अमेज़ोन से ख़रीदी थी, चाहे तो मैं उसका लिंक भी आपको शेयर कर दूँगी। और इस तरीके से ये मेरा फाइनल लुक क्रिएट हो चुका है, बहुत जल्दी क्रिएट हुआ है। I hope कि आप सबको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही मोर वीडियोस के लिए।